स्वागत है आपका हमारे चैनल NIRALA ACADEMY में। आज की जो टॉपिक है हिंदी वर्णिका भाग टू का चैप्टर नंबर थ्री माँ, जिससे OBJECTIVE QUESTION निकाले गए हैं जो इस बार 2021 के फाइनल टर्म एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो अंत तक बने रहिए। चलिए शुरू करते हैं आज का प्रमुख क्वेश्चन। मंगू किस कहानी का पात्र है? ओके, मंगू किस कहानी का पात्र है? दही वाली मंगम्मा, नगर, ढहते विश्वास या माँ? इसका आंसर होगा माँ। ओके, दूसरा प्रश्न है, माँ कहानी का कहानीकार कौन है? माँ कहानी का कहानीकार कौन है? सुजाता, ईश्वर पेटलीकर, सांवर दैया या लक्ष्मी? इसका आंसर होगा बी, ईश्वर पेटलीकर। चलते हैं तीसरे प्रश्न पे। तीसरा प्रश्न है ये, माँ कहानी में किसकी ममता का वर्णन किया गया है? माँ कहानी में किसकी ममता का वर्णन किया गया है? पिता, माँ, पुत्र, पुत्री। इसका आंसर होगा बी, माँ। माँ कहानी का प्रमुख पात्र कौन है? लक्ष्मी, सीता, नगमा या मंगू? माँ कहानी की प्रमुख पात्र मंगू है, ये सबको पता होना चाहिए डेफिनेटली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंगू कैसी लड़की थी? अच्छी लड़की थी, खराब लड़की थी, पागल लड़की थी या गूँगी लड़की थी? ठीक ना, मंगू कैसी लड़की थी? इसका आंसर होगा पागल। ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माँ किस भाषा में रचित कहानी है? बंगला, उड़िया, गुजराती, राजस्थानी। माँ किस भाषा में रचित कहानी है? ओके, तो इसका आंसर होगा गुजराती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईश्वर पेटलीकर की रचना है। ईश्वर पेटलीकर की क्या रचना है? लाल पान की बेगम, खून की सगाई, ढहते विश्वास या सिरचन? तो इसका आंसर है खून की सगाई। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, माँ कहानी किनके द्वारा लिखा गया है? माँ कहानी किनके द्वारा लिखा गया है? B R Narayan, B R Chopra, Gopal Das Nagar या ईश्वर पेटलीकर? डेफिनेटली ईश्वर पेटलीकर जी ने लिखा है। माँ कहानी में कौन पागल था? अभी एक प्रश्न आया था, उसी प्रकार है, माँ कहानी में कौन पागल था? मंगू की माँ, मंगू का पाई या मंगू की बहन? इसका आंसर होगा बी, मंगू। नेक्स्ट है दसवीं प्रश्न, किसके पागलपन में सुधार देख लोग मंगू की माँ को अस्पताल ले जाने की सलाह दे रहे थे? कुसुम को, पुष्पा को, गुड़िया को या सोनी को? इसका आंसर होगा कुसुम।
ग्यारहवीं प्रश्न, मंगू की उम्र कितनी थी? दस वर्ष, ग्यारह वर्ष, बारह वर्ष या तेरह वर्ष? मंगू की उम्र पता होना चाहिए आप सभी को, बारह वर्ष थे। मंगू की माँ को कितने पुत्र थे? मंगू की माँ को कितने पुत्र थे? एक, दो, तीन या चार? इसका आंसर होगा दो पुत्र थे। मंगू जिस अस्पताल में भर्ती होती है वहाँ के कर्मचारी व्यवहार कुशल, अव्यवहारिक या कठोर स्वभाव के थे या अनुभवह थे। ओके, जिस हॉस्पिटल में भर्ती होती है तो वहाँ के जितने भी कर्मचारी हैं वो व्यवहार कुशल। कहानी का प्रधान पात्र है मंगू, डॉक्टर, माँ, कुसुम। इसका आंसर होगा माँ। इस तरह पागल पुत्री को तो एक माँ ही पाल सकती है, यह किसकी उक्ति है? यानी किसने कहा है? डॉक्टर ने, माँ जी के पुत्रों की, समाज के लोगों की या अस्पताल के कर्मचारियों की? ठीक ना, तो ये समाज के लोगों की। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोलहवां, मंगू को पागलपन का रोग कब से था? छह वर्ष की अवस्था से, जन्मजात से, दस वर्ष से या इनमें से कोई नहीं? जन्मजात से। आखिरी प्रश्न है, मांझी ने मंगू के अस्पताल में भर्ती कराने के बाद क्या परिवर्तन हुआ? बहुत प्रसन्न हुई, पोते के सेवा में लग गई, पागल हो गई या इनमें से कोई नहीं? वो पागल हो गई। Thanks for watching, please.